नमस्कार साथियों, आज हम बात करने वाले हैं कि अगर हमारा ECS BOUNCE हो जाए तो ऐसी कंडीशन में कंपनी या बैंक हमारे साथ में क्या कर सकती है, क्या हमको जेल भेज सकती है। तो पूरी जानकारी मैं अपने इस वीडियो में बताऊंगा और ईसीएस होता क्या है, इसका काम क्या है और ये लगाया क्यों जाता है, सब कुछ बताऊंगा अपने इस वीडियो में। तो आपको सिर्फ वीडियो को पूरा देखना है। सबसे पहली बात तो बता दूं कि ईसीएस का मतलब क्या होता है। ईसीएस होता है दोस्तों कि आपके बैंक से ऑटो डेबिट जो सेटअप कराया जाता है उसी को ईसीएस बोलते हैं। अब देखो, जब भी हम किसी भी आरबीआई रजिस्टर्ड एनबीएफसी कंपनी से loan लेते हैं ना, तो वहां पर होता क्या है कि वो कंपनियां आपके बैंक में ऑटो डेबिट सेटअप चालू करवाती है, नेट बैंकिंग के थ्रू या डेबिट कार्ड के थ्रू। पहले हम लोग चेकबुक के थ्रू करते थे, चेकबुक एक अलग चीज है, ठीक है। लेकिन अभी क्या डिजिटल जमाना हो चुका है भाई, तो अभी क्या चेकबुक बहुत कम लेती है कंपनियां, सिर्फ आपका नेट बैंकिंग या फिर ऑटो डेबिट कराने के लिए एटीएम कार्ड की जरूरत पड़ती है। एक बात बता दूं, जब भी आप ऑटो डेबिट सेटअप कराएं एटीएम कार्ड से ही कराएं, नेट बैंकिंग से ना कराएं, क्योंकि नेट बैंकिंग में यूजर आईडी पासवर्ड किसी के साथ शेयर करना अच्छी बात नहीं होती है। तो आप जब भी ऑटो डेबिट सेटअप कराएं वो आप एटीएम कार्ड से ही कराएं, ठीक है। अब देखो, ऑटो डेबिट सेटअप कराने से होता क्या है कि आपकी ईएमआई उस डेट पे, जो डेट आपने सेट की है, ऑटोमेटिकली कट के बैंक उसको पहुंच जाती है कंपनी वालों को, ठीक है, बैंक उसको पे कर देती है। अब आपने loan लिया है, आपका ऑटो डेबिट सेटअप है और आपकी फाइनेंशियल डेट हो चुकी है खराब, मतलब कि आप जहां भी काम करते थे जॉब चली गई या कोई इशू आ गया या, या फिर मेडिकल इशू हो चुका, अब आपके पास में ईएमआई पे करने के कोई भी तरीके नहीं बचे हैं, कहीं से आपको पैसा नहीं मिल रहा है और बैंक में भी पैसे नहीं है, तो क्या होगा भाई, कंपनी तो हर हर उतनी तारीख को बैंक को बोलेगी भैया पैसा दो, ईसीएस लगा हुआ है तो वो तो बोलेगी ही, और बैंक देखेगी भैया पैसा तो है ही नहीं। तो ऐसी कंडीशन में सबसे पहली बात तो मैं आपको बता दूं कि आपको यहाँ पर जो है ना पाँच सौ रुपये से लगा करके एक हजार रुपये के बीच में जो भी चार्ज बनेगा वो आपको बैंक लगाएगी पेनाल्टी के तौर पे, और ये ECS BOUNCE का चार्ज है, समझ गए दोस्तों। कंपनी वालों ने बैंक को सूचित किया, बैंक ने देखा पैसा है ही नहीं, तो बैंक आपके ऊपर पेनाल्टी लगा देगा पाँच सौ से हजार रुपए के बीच में। अब वो अलग-अलग बैंकों का अलग-अलग रूल है, ठीक है, हर बैंकों का एक जैसा रूल नहीं होता है। ये तो गया भैया पेनाल्टी। इसी के साथ साथ अगर आपका पैसा कंपनी वालों को टाइम पे नहीं पहुंचा तो वहां पर कंपनी वाले भी आपको penalty plus overdue charge plus interest के साथ साथ वहां पर भी आपका अमाउंट इंक्रीज किया जाएगा और साथ ही साथ में आपका सिविल स्कोर भी खराब कर दिया जाएगा। सबसे पहली बात तो मैं आपको ये बता दूं कि ECS BOUNCE होना एक प्रकार का क्राइम हो जाता है। देखो, loan को डिफॉल्ट करना वो क्राइम नहीं है, आपके पास पैसे नहीं है, नहीं देना भाई, क्या कर सकते हैं, पैसा है ही नहीं, कहाँ से दे। लेकिन ECS BOUNCE करना वो क्राइम की कैटेगरी में आ जाता है, लेकिन इतना बड़ा क्राइम नहीं है। 138, ठीक है, मतलब कि चेक बाउंस का केस लगता है, इसमें ज़्यादा से ज़्यादा दो इयर्स की जेल या फिर सेम डे जमानत भी हो जाती है, ठीक है। लेकिन याद रखें ये तभी होगा जब कंपनी वाले आप पे केस करेंगे। ज़्यादातर केस नहीं करते हैं क्योंकि भाई छोटा मोटा लोन अमाउंट अगर आपका है, जैसे दस हज़ार, पाँच हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार, चालीस हज़ार, तो इतने से लोन के ऊपर आपके पास कोई केस नहीं होता है। अगर आपका लोन अमाउंट ज़्यादा है, दस लाख, दो लाख, पाँच लाख, तो ऐसे कंडीशन में आपके साथ जो है केस किया जा सकता है। लेकिन वो केस चेक बाउंस का होगा, ECS BOUNCE का होगा। ECS BOUNCE और चेक बाउंस दोनों एक ही प्रकार के केस है भैया। तो मैं आपको यही सूचित करने वाला हूं कि अगर आपका ऑटो डेबिट सेटअप है तो या तो आप लोन चलते चलते, लोन आपका चल रहा है और आप कंपनी वालों से बोल करके ऑटो डेबिट हटवा लें, या फिर भैया सीधी सी बात है, जिस कंपनी का आपने लोन लिया है, ऑटो डेबिट सेटअप चालू है, तो आप किसी न किसी प्रकार से उसका लोन चुका दें या फिर सेटलमेंट कर लें, नहीं तो आगे चल के ईसीएस के ऊपर आपके साथ कार्रवाई हो सकती है। हालांकि मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि हो ही जाएगी, हो सकती है, क्योंकि ECS BOUNCE करना एक क्राइम की कैटेगरी में आ जाता है, फ्रॉड की कैटेगरी में आ जाता है, समझ गए ना। तो भैया सावधान रहें, ईसीएस अगर आपने चालू किया है तो पैसा पे करो, अदरवाइज सेटलमेंट करो, कुछ भी करो, उस लोन अमाउंट को जो चुका करके उस लोन अकाउंट को क्लोज करो, ठीक है, और अपने हाथ साफ करो, ये बात बात बता रहा हूँ, ठीक है। तो भैया ECS BOUNCE कभी ना करें, इसके बहुत सारे नुकसान है, ठीक है। आपका सिबिल गिरेगा, फाइन लगेगा और साथ ही साथ में कानूनी कार्रवाई भी की जा सकती है, समझ गए दोस्तों। तो वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।